अच्छा।
और नहीं तो डेली का था वो लोग के ग्यारह बजे निकलता था आता था दो तीन बजे रात में धंधा।
ग्यारह बजे रात में निकलती थी?
हाँ ग्यारह बजे निकलती थी आती थी दो तीन बजे रात में आती थी।
अच्छा।
उसके बाद धंधा उंधा करती थी कि क्या करती थी?
उनसे धंधा वंधा भी वो करवाता था?
हाँ धंधा करवाता था।
एक छोटा सा घर है नहर के किनारे बसा हुआ है और झोपड़पट्टी का ही है टीन का घर है और अंजलि राज के बारे में ऐसा कहा जाता है जो खबरों में बताया जा रहा है कि अंजलि राज का निर्मम तरीके से पूर्णिया में हत्या हो गया। अंजलि राज यहीं की रहने वाली थी, उनका शादी उत्तर प्रदेश में हुआ था, दो बच्चे भी थे और वो उनके पति उनको छोड़ दिया था। छोड़ने के बाद अंजलि राज अपने मायके में घर से दूर यानी अपना भाई से, भौजाई से, अपने माँ बाप से दूर अलग रह रही थी और रहने के बाद यहीं पे उनका रहना खाना पीना होना था और यहीं से अपना जीवन यापन होता था। और लोगों का ऐसा कहना है जो खबरों में चलाया जा रहा है कि अंजलि राज अपने मामा के साथ रहती थी और उनको स्मैक का लत लग गया था।
स्मैक की आदत वही लड़का धराया जहाँ भी लेके जाता था साथ में लेके जाता था।
हम्म।
और जिस दिन डेट की उस दिन रात में छोड़ के चले आया वो नहीं लेके आया।
हम्म।
हम्म।
कौन मिट्टू नहीं लेके आया?
हाँ मिट्ठू नहीं लेके आया।
अच्छा, तो आप लोग कभी उसको मना नहीं किए कि पीना खाना नहीं है, बाल बच्चा है?
बहुत मेरा मम्मी बहुत समझाया बहुत चीज़ बहुत आदमी सब समझाया कि ऐसा नहीं करना चाहिए गलत काम है ये है वो है। मम्मी को गाली उली देने लगता था मारने लगता था इसीलिए मम्मी अपने से दूर कर दी थी।
हम्म। अच्छा। हम लोग पूर्णिया के दमका चौक पर हैं। स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा कि हम लोग हाईवे से तकरीबन एक किलोमीटर अंदर नहर के किनारे खड़े हैं और आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा जंगल झाड़ नहर भी नजर आ रहा होगा और नहर के किनारे आप देख सकते हैं कि दो चार पांच घर बसा हुआ है और इसी घर में एक ऐसी कहानी अंजलि राज का आपको हम सुनाने जा रहे हैं जिनको सुनने के बाद शायद आपका दिल दहल जाएगा। इस तरह से कहानी है उनका कि सुनने के बाद शायद दिल दहलने के साथ साथ आपकी आंख में आंसू भी आ जाएगा। आप देख सकते हैं ये एक छोटा सा घर है, नहर के किनारे बसा हुआ है और झोपड़पट्टी का ही है, टीन का घर है। और अंजलि राज के बारे में ऐसा कहा जाता है जो खबरों में बताया जा रहा है कि अंजलि राज का निर्मम तरीके से पूर्णिया में हत्या हो गया है और किस तरह से हुआ हम लोग परिवार से जानने का कोशिश करेंगे। इधर उनके परिवार के लोग हैं, उनसे जानेंगे क्या कुछ घटना हुआ। और आज से दो दिन पहले की बात है ना, दो दिन पहले की बात है कि अंजलि राज यहीं के रहने वाली थी, उनका शादी उत्तर प्रदेश में हुआ था, दो बच्चे भी थे और वो उनके पति उनको छोड़ दिया था। छोड़ने के बाद अंजलि राज अपने मायके में घर से दूर यानी अपना भाई से, भौजाई से, अपने माँ बाप से दूर अलग रह रही थी और रहने के बाद यहीं पे उनका रहना खाना पीना होना था और यहीं से अपना जीवन यापन होता था। और लोगों का ऐसा कहना है जो खबरों में चलाया जा रहा है कि अंजलि राज अपने मामा के साथ रहती थी और उनको स्मैक का लत लग गया था। अच्छा, चलिए हम पूरी बात क्या है हम इन्हीं से जानेंगे, ज़्यादा बेहतर रहेगा। क्या नाम हुआ आपका?
रितु कुमारी।
रितु कुमार, जोर से बोलिए ना।
रितु कुमारी।
रितु कुमारी।
हम्म।
बहन का क्या नाम था?
अंजलि देवी यहाँ पे देवी वहाँ पे राज चलता था।
अच्छा, हमको बताइए कि क्या हुआ था अंजलि राज, अंजलि देवी का पहले शादी कहाँ हुआ था?
यूपी बांदा जिला।
यूपी में हुआ था।
हम्म।
कितना दिन पहले शादी हुआ था?
बहुत हो गया पाँच साल छः साल हो ही गया होगा।
बाल बच्चा भी था?
दो गो लड़का है।
अच्छा।
दो गो लड़का है। तो उन वहाँ क्या हो गया जो छोड़ दिया?
हाँ दो गो लड़का। वहाँ उसके साथ नहीं रहना चाहती थी, दोनों बच्चा पहुँचा के आ गई थी।
हम्म फिर यहाँ किसके साथ रह रही थी?
यहाँ बस आई थी, यहाँ पीती खाती थी, किसी दिन मम्मी के पास रुकी, फिर उसके बाद यहाँ से चली गई, उसके पास रिलेशन में रहने लगी।
अंजलि राज पीती खाती थी।
हाँ पीती खाती थी, पता नहीं ऐसे मतलब सीख गई थी पीने खाने।
क्यों? किस कारण से? किन के साथ में?
ऐसे उधरे मतलब सीखी थी, जिसके घर में और पहले रह रहे थे हम लोग, उसके घर दारू बिकाता था ना, मिलता था तो वहीं पे मतलब पीती खाती थी तो यहाँ पे आने लगी।
अच्छा। अच्छा अच्छा। अच्छा कितना उम्र हो रहा था?
पता ना होता होगा चालीस पैंतीस साल।
चालीस पच्चीस तीस साल की चालीस साल।
हाँ नहीं पैंतीस साल होता होगा।
पैंतीस साल के पास उम्र था।
हाँ।
तो यहाँ पर जो रह रही थी अंजलि आपका बहन किन के साथ रह रही थी?
यहाँ पे तो मम्मी के साथ रहती थी, यहाँ से चले ही गई, एक डेढ़ साल हो गया, यहाँ मतलब नहीं रखती थी, वही लोग के साथ रहती थी।
कौन लोग?
मतलब इसके मामा मिट्ठू मामा के साथ रहती थी।
मिट्ठू मामा के साथ वो रहती थी।
हम्म, इनके मामा मुस्लिम के साथ रहती थी।
अच्छा। हाँ हाँ हाँ। तो खाने पीने का आदत उनको कैसे लग गया? उन्हीं के साथ में?
हाँ उन्हीं के साथ खाने पीने का आदत लगा, स्मैक की आदत वही लड़का धराया, जहाँ भी लेके जाता था साथ में लेके जाता था।
हम्म।
और जिस दिन डेट की उस दिन रात में छोड़ के चले आया, वो नहीं लेके आया।
हम्म।
हम्म।
कौन? मिट्ठू नहीं लेके आया?
हाँ मिट्ठू नहीं लेके आया।
अच्छा। तो आप लोग कभी उसको मना नहीं किए कि पीना खाना नहीं है बाल बच्चा है?
बहुत मेरा मम्मी बहुत समझाया, बहुत चीज़, बहुत आदमी सब समझाया कि ऐसा नहीं करना चाहिए, गलत काम है, ये है वो है। मम्मी को गाली उली देने लगता था, मारने लगता था, इसीलिए मम्मी अपने से दूर कर दी थी।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
हम्म।
आपके भाई लोग भी हैं?
मेरे भाई अभी तीन तीन गो है यहाँ पे मम्मी के साथ में, बाकी बात दो है तो वो अपने आप मतलब रखते हैं।
अच्छा।
हम्म।
तो किस दिन उसका मतलब उसका जो घटना उसके साथ हुआ जो मर गई वो या फिर उसका हत्या हुआ किस दिन हुआ?
मंगल का डेट था।
मंगल मतलब कल परसों बीते।
हम्म। कल परसों बीते।
अच्छा तो उस दिन का क्या एक्टिविटी रहा? कब वो घर से निकली कुछ अता पता क्या बोल के निकली कहाँ गई?
नहीं हम लोग को बोल के नहीं निकली, हम यहाँ पे सोए थे, लेटे थे, इसका मामा और ये लोग सात बार आठ बजे के आसपास दोनों साथ में गए।
अच्छा आठ बजे रात में?
हम्म। हाँ आठ बजे रात में दोनों साथ में।
अच्छा।
आना तो डेली का था, वो लोग ग्यारह बजे निकलता था, आता था दो तीन बजे रात में धंधा।
ग्यारह बजे रात में निकलती थी?
हाँ ग्यारह बजे निकलती थी, आती थी दो तीन बजे रात में आती थी।
अच्छा।
उसके बाद धंधा उंधा करती थी कि क्या करती थी।
उनसे धंधा वंधा भी वो करवाता था?
हाँ धंधा करवाता था।
अच्छा।
हम्म।
तो फिर आप लोग को कैसे पता चला कि वो उनका हत्या हो गया फिर मर गई? कैसे आप लोग जाने कैसे कैसे पहुँचे आप लोग देखे कैसे?
सबसे पहले लड़का देखा, वहाँ पे लड़का बोले गया खोजने के लिए कि देखा कि वहीं पे मिला, वो जानता है कि वहाँ पे था, इसीलिए लड़का वहाँ पे पहुँचा, उसको पहले बॉडी को चेक उक कर लिया, फिर निकल आ गए, निकल के आके सबको बता रहा है कि ऐसे है वैसे है, तब गया सब।
हम्म। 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 कितना बजे पता चला कि उसका हत्या हो गया?
हमको तो यहाँ पता चला साढ़े दस बजे, नहीं दिन में सुबह सुबह में।
रात में? दिन में पता चला। अच्छा तो फिर डेड बॉडी कैसे आप लोग लाए कैसे पता चला क्या कुछ किए फिर?
नहीं लाया, थाना वाला आया, क्या किया नहीं किया, क्या जानकारी हुआ, थाना वाला लेके चले गया।
अच्छा थाना वाला लेके चला गया।
हम्म। पोस्टमार्टम करने गया था, फिर मेरे मम्मी क्या बोली कि नहीं कितनों तो अपनी बेटी है, क्या करेंगे, चले गई देखने।
हम्म हम्म
देखने आई उधरे से उधरे, वहाँ पे क्या आदमी बैठा नहीं बैठा, साइन वाइन हुआ, चले गई।
हम्म
फिर उधरे से उधरे लेके गया, लाश को दफन करके आ गया।
हम्म।
अच्छा, तो कार्रवाई के मामले में अभी तक कुछ हुआ मिट्ठू पे या फिर जिनके ऊपर किस किसी के ऊपर आरोप उरोप लगाए हैं?
अभी किसी के ऊपर कार्रवाई नहीं हुआ है कार्रवाई कम से कम करा दीजिए मेरा बहन को इंसाफ नहीं हुआ है।
एफआईआर दर्ज हुआ? एफआईआर भी दर्ज अभी तक नहीं कराए हैं।
पता नहीं अब कि उस दिन क्या किया नहीं किया मेरी मम्मी जानेगी। वही बोले मेरा बहन को इंसाफ दिला दीजिए और कुछ नहीं जानते।
अच्छा।
क्या किया नहीं किया कौन रेप किया नहीं किया उसको फंसा दीजिए बस।
अच्छा, उसका रेप भी हुआ है?
हाँ। हाँ रेप हुआ।
अच्छा। अच्छा, अभी कोई स्थानीय यहाँ का प्रतिनिधि आया? अभी सांसद पप्पू यादव जी जीत गए हैं, उनको उनके पास कोई खबर पहुँचा है या फिर उनका आना हुआ है?
हमको तो यह सब नहीं पता है कल तो आए थे कल उन लोग को बोले थे अब पता नहीं क्या किए नहीं किए हमको नहीं पता।
हम्म, नहीं पता आपको। क्या नाम हुआ आपका?
रीता कुमारी।
तो ये देखिए रीता कुमारी है, अंजलि देवी का बहन है और ये उनका घर है और इनका ऐसा कहना है कि अंजलि देवी का शादी उत्तर प्रदेश में हुआ था। उत्तर प्रदेश में उनका शादी हुआ था, उनके दो बच्चे छोटे छोटे बच्चे हैं, लेकिन वहाँ पर पति के बीच अनबन हो गया, नहीं चल रहा था, बन रहा था, तो पति ने उनको छोड़ दिया और छोड़ने के बाद अंजलि देवी अपने गांव में अपने मायके के पास रह रही थी, लेकिन भाई भैयारी में भी कुछ बातचीत हुआ, अनासुनी हुआ। उसके बाद भाई ने उन लोगों को छोड़ दिया कि तुम लोग अलग रहो यहाँ से, आप लोग को वहाँ से भगा दिया। नहीं, अच्छा अच्छा, तो अंजलि देवी के कारण भाई लोग ने भी उनको भगा दिया।
हाँ वहाँ से भगा दिया बहन के कारण।
भगाने के बाद अंजलि देवी यहीं पर उधर बता रहा कि वो जो सामने आप घर देख रहे हैं, किधर कितना दूर में घर है वो जो अच्छा स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा, वहीं पर अंजलि देवी इन लोगों का कहना है कि मामा के साथ में रहती थी और उनको स्मैक का लत लग गया था।
हाँ क्या चौकी लगा वहाँ पे?
और ये भी आरोप है कि अंजलि देवी को जबरन उनसे गलत धंधा करवाता था। दस बजे रात में जाता था तो पूरे रात तक पता नहीं था, तो सुबह सुबह लौट सुबह सुबह लौटती थी ना, पूरा रात गायब रहता था।
हाँ दो तीन।
स्मैक के चक्कर में पूरा फंस चुकी थी और नशा भी खूब करती थी। और बीते दिनों मंगलवार को उनकी हत्या कहिए या फिर उनकी मृत्यु जो भी है उनका हो गया। और परिवार वालों का आरोप है कि उनका हत्या हुआ, पहले उनका बलात्कार हुआ, बलात्कार होने के बाद उनको बुरी तरह से मार दिया गया। अभी हम आपको दिखाएंगे उनका फोटो, उसका तस्वीर और उसकी बॉडी की अगर हम बात करें तो बॉडी बताया जा रहा है, स्क्रीन पे भी आपको दिख रहा होगा कि एक पेट्रोल पंप के पीछे झाड़ी के पीछे आपको दिखाई दे रहा होगा, उसी झाड़ी के पीछे उसका जो डेड बॉडी है वो मिला। उसके बाद इन लोगों ने प्रशासन को खबर पहुंचाया, प्रशासन सामने पर अ, मौके वारदात पर वहां पर पहुंचती है। डेड बॉडी को बरामद करने के बाद क्या कुछ कुछ कार्रवाई कुछ नहीं हुआ उनका ना?
नहीं अभी तक कार्रवाई नहीं हुआ है।
हाँ, कोई कार्रवाई नहीं हुआ।
नहीं कोई कार्रवाई नहीं।
तो ये देखिए हाथ में अंजलि देवी का फोटो है, यही वो अंजलि देवी थी जो कि अब इस दुनिया में नहीं रही। इसका हत्या कहिए या फिर मृत्यु, दोनों में जो कहिए इनका हो चुका है। और आप परिजनों का आरोप है कि उनका बुरी तरह से हत्या ही किया गया, पहले बलात्कार किया गया है। अच्छा, बलात्कार करने के बाद ही मरा या फिर कोई और भी कुछ उसके साथ किया गया, मारा पीटा गया, गला दबा कुछ किया गया, ऐसा कुछ लगा?
नहीं लगता है कि रेप वेप करके गला वाला दाबा गया है।
अच्छा, तो किस स्थिति में पाए, कपड़ा वपड़ा खुला था या फिर कैसे था?
हाँ मतलब कपड़ा बदन से हटा था तो ये लोग जाके बेचारी लोग ऐसे की ढकी।
अच्छा। अच्छा, अब आप क्या मांग करते हैं प्रशासन से, क्या मांग करते हैं?
हम्म।
जांच वाँच होना चाहिए?
हाँ प्रशासन से हम यही जानना चाहते हैं कि मेरा बहन को इंसाफ मिले, जांच करे क्या है नहीं है, किसके वजह से मरा है, किस लिए मरा है, मेरा बहन को इंसाफ दिला दीजिए बस।
हम्म। आप देख सकते हैं ये उनका बहन है। हालांकि अगर हम अधिकार की बात करें, हर किसी का अपना अधिकार होता है कि अपने लिए न्याय मांग सके, और ये परिवार गरीब परिवार से, ठीक है माना कि वो कितना भी ख़राब थी, नशे का उसको लत था या फिर कोई गलत धंधा ही करती थी, लेकिन अधिकार तो उनको है अपना न्याय मांगने का। अब वो इस दुनिया में नहीं रही, परिवार न्याय मांग रहे हैं, लेकिन कोई न्याय देने को तैयार अभी तक नहीं है। अभी तक पता चला कि शायद एफआईआर भी नहीं हुआ है। सही बोल रहे हैं?
हाँ सही बोल रहे हैं।
एफआईआर भी नहीं हुआ है।
नहीं।
तो देखिए इनका कहना कि एफआईआर भी नहीं हुआ है और ना ही यहाँ का स्थानीय जो प्रतिनिधि है, अभी आपको सबको पता है कि पप्पू यादव जी जीते हैं, कल परसों ही जीते हैं और सांसद पूर्णिया का बने हैं, वो लोग भी अभी तक घर पे नहीं आए। उनसे बातचीत आपका हुआ है?
नहीं हुआ है।
नहीं हुआ है।
हम्म।
तो बाकी हम यहाँ पे पूर्णिया से ये खबर दिखा रहे थे और स्थानीय प्रतिनिधि को होना चाहिए कि यहाँ पर इस परिवार के पास आए और इनको न्याय दिलाने में इनकी मदद करे। आगे हम वो भी तस्वीर हम आपको दिखाएंगे कि इस जगह पे उसका डेड बॉडी पाया गया था और ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे उसके पीछे क्या कुछ सच्चाई है। तब तक आप लोग बने रहिए।